नमस्कार, आप देख रहे हैं Vats Uvaach और मैं हूं Mukesh Vats. फ्रेंड्स, हमारे सोलर सिस्टम के सबसे बेनिफिक प्लैनेट Dev Guru Brihaspati फोर्थ सितंबर को वक्री होने जा रहे हैं। इस बार Dev Guru Brihaspati की वक्रता थोड़ी सी अलग है और इसलिए इसके प्रभाव भी बिल्कुल अलग तरीके के हम लोगों के जीवन पर पड़ेंगे। आज के इस वीडियो में मैं हर राशि एवं हर लग्न वालों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, क्या सिंपल रेमेडीज कर सकते हैं, इन चीज़ों की हम चर्चा करने वाले हैं। इस वीडियो को अंतिम तक अवश्य देखिएगा। मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो करके बगल के बेल आइकन को दबा लीजिएगा। फ्रेंड्स, हम सभी लोगों को पता है हमारे सोलर सिस्टम में सबसे बेनिफिक प्लैनेट, सबसे अच्छे रिजल्ट्स देने वाले प्लैनेट, हमारे जीवन के सभी अच्छे चीजों के कारक, हमारी कुंडली के सबसे अधिक भावों के कारक Dev Guru Brihaspati हैं। सर्वाष्टक वर्ग में भी हम यदि देखते हैं तो Dev Guru Brihaspati को सबसे ज्यादा पॉइंट्स मिले हुए हैं और इसलिए Dev Guru Brihaspati का हर मूवमेंट jyotish के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। हम लोगों को यह भी पता है कि Dev Guru Brihaspati हर वर्ष लगभग एक तिहाई हिस्सा वर्ष का वक्री रहते हैं। और मेरे पहले के वीडियोस यदि आपने देखा है तो मैंने अपने वीडियोस में कई बार बताया है, पिछले शनि के वक्रत्व वाले वीडियो में तो ग्राफिक्स के साथ बताया था कि कोई भी प्लैनेट जब वक्री होता है तो वो पृथ्वी के ज़्यादा करीब हो जाता है और पृथ्वी के करीब होने का मतलब होता है कि उस ग्रह के प्रभाव बढ़ जाते हैं। हमारे कुछ ग्रंथों में तो यहाँ तक लिखा हुआ है कि वक्री प्लैनेट उच्च प्लैनेट के समान फल देते हैं। वक्री ग्रह बली होते हैं। एक अलग तरीके का बल जिसको चेष्टा बल कहते हैं वो वक्री प्लैनेट्स में आ जाता है। आप लोगों को मालूम होगा अलग अलग तरीके के बल होते हैं प्लैनेट्स के। दृग बल यानी कि डायरेक्शनल स्ट्रेंथ, स्थान बल यानी कि पोजिशनल स्ट्रेंथ, काल बल यानी कि टेम्परल स्ट्रेंथ और चेष्टा बल यानी कि मोशनल स्ट्रेंथ। मैंने बहुत सारे ज्योतिषियों को कहते सुना है कि हर वक्री ग्रह में चेष्टा बल आ जाता है, लेकिन ये बात पूरे तरीके से सच नहीं है। शास्त्रों में बहुत स्पष्ट लिखा हुआ है, वक्री ग्रह चेष्टा बली तब होते हैं जब वो अपनी रश्मियों से युक्त हों।
हमारे सोलर सिस्टम के कुछ प्लैनेट्स ऐसे हैं जो वक्री होने के साथ साथ कंबस्ट भी हो जाते हैं, यानी कि उनकी रश्मियां लुप्त हो जाती हैं। अब फॉर एग्जाम्पल अभी ही आपने देखा होगा शुक्र वक्री हैं, लेकिन karka राशि में जब सूर्य थे तो वो अस्त भी हो गए थे। क्या ऐसे ग्रह को चेष्टा बली माना जाएगा? शास्त्रों की माने तो बिल्कुल नहीं। हमारे आउटर प्लैनेट्स के साथ ऐसा नहीं होता है कि वो वक्री भी हों और साथ ही कंबस्ट भी हों। इसलिए मंगल के लिए, गुरु के लिए और शनि के लिए तो हम ये मान ही सकते हैं कि ये प्लैनेट्स यदि वक्री हुए हैं, इसका मतलब है कि इनमें चेष्टा बल आ जाता है। जो इनर प्लैनेट्स हैं बुध एवं शुक्र, वो कई बार ऐसा होता है कि वक्री के साथ साथ कंबस्ट भी हो जाते हैं, तो उनमें चेष्टा बल नहीं रहता। तो ये थोड़ा सा डिफरेंशिएशन आवश्यक है। इस बार गुरु का वक्रत्व थोड़ा अलग इसलिए है क्योंकि एक तो गुरु राहु केतु एक्सिस में है और दूसरे 30 अक्टूबर तक गुरु पर सभी पाप एवं क्रूर ग्रहों का प्रभाव रहेगा। शनि अपनी तीसरी दृष्टि से गुरु को देखते होंगे, मंगल पहले अपनी आठवीं दृष्टि से और फिर सातवीं दृष्टि से गुरु को देखते होंगे। गुरु चांडाल योग बना हुआ है और केतु बिल्कुल ऑपोजिट में बैठे हुए हैं गुरु के। साथ ही बहुत सारे प्लैनेट एक साथ वक्री हो रहे हैं। आप लोगों को यदि मेरा पिछला वीडियो याद है तो उसमें मैंने इस पर बहुत ही विस्तार से चर्चा की है और विश्व और हमारे व्यक्तिगत जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, मेदिनी jyotish में क्या प्रभाव पड़ेगा, इसकी भी चर्चा की है। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा, यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो एक बार अवश्य देख लीजिएगा। आज के इस वीडियो में हम हर राशि और हर लगन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा इसकी चर्चा करेंगे। और इस ट्रांजिट को यदि अच्छे से समझना है तो आप इस ट्रांजिट को दो भागों में बांट कर देखिए। पहला भाग 30 अक्टूबर तक का लगभग 56 डेज का भाग, जिसमें गुरु ग्रहण के हिस्सा भी बनेंगे और गुरु पर सभी पाप एवं क्रूर ग्रहों का प्रभाव रहेगा। और दूसरा भाग 31 अक्टूबर से लेकर 31 दिसंबर तक का भाग, जिसमें गुरु चांडाल दोष से देवगुरु बृहस्पति मुक्त हो चुके होंगे और अपने कारकत्वों के प्रति जो स्ट्रेंथ है उनका वो पूरे तरीके से बहाल हो जाएगा और वो हर तरीके से अपने बेनिफिक एक्टिविटीज से हम सभी लोगों को आह्लादित करेंगे।
राशिफल शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि किसी भी इंपॉर्टेंट स्लो मूविंग प्लैनेट का ट्रांजिट जब देखते हैं तो लग्न और राशि दोनों से देखा कीजिए। ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, दोनों का ही प्रभाव हमारे व्यक्तिगत जीवन पर पड़ता है। किसी पर राशि का प्रभाव ज़्यादा पड़ता है, किसी पर लग्न का प्रभाव ज़्यादा पड़ता है, लेकिन थोड़ा-थोड़ा प्रभाव दोनों का पड़ता ही पड़ता है। कुछ लोग कमेंट सेक्शन में लिखते हैं कि आपने राशि में अच्छा बताया है, लग्न के लिए बुरा बताया है, तो किसको माने। फ्रेंड्स, इसमें कोई भी शॉर्टकट नहीं होता, दोनों को देखना चाहिए, दोनों का ही प्रभाव पड़ता है और इसको समझना उतना भी मुश्किल नहीं है। यदि मान लीजिए मैंने राशि के लिए अच्छा कहा और लग्न के लिए बुरा कहा, तो इसका मतलब है कि एवरेज रिजल्ट्स आपको मिलेंगे, दोनों का कुछ ना कुछ असर आप पर पड़ेगा। यदि मान लीजिए मैंने दोनों के लिए बुरा कह दिया, राशि और लग्न दोनों के लिए, तो इसका मतलब है इस ट्रांजिट में आपको बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। और यदि मान लीजिए मैंने दोनों के लिए अच्छा कह दिया, इसका मतलब है कि ये ट्रांजिट आपके लिए बहुत ही बढ़िया ट्रांजिट है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। गुरु के वक्रत्व से संबंधित और इन्फॉर्मेशन यदि चाहते हैं तो मेरे पिछले वीडियोस को एक बार अवश्य देखिएगा। तो चलिए हम लोग बिना विलंब किए हुए शुरू करते हैं मेष राशि या मेष लग्न वालों से। मेष राशि या लग्न वालों के लिए जुपिटर आपके नाइन्थ और ट्वेल्थ लॉर्ड हैं और इस ट्रांजिट में आपके फर्स्ट हाउस में बैठकर वक्री हो रहे हैं। वहां से फिफ्थ को देखेंगे, सेवेंथ को देखेंगे और नाइन्थ को देखेंगे। फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए जुपिटर बहुत अच्छी स्थिति में है। भाग्य भाव का स्वामी यदि लग्न में बैठे तो ये बहुत अच्छी स्थिति है, लेकिन दिक्कत क्या है कि जुपिटर एक तो वक्री हो रहे हैं, दूसरे जुपिटर पर जितने भी बुरे प्रभाव हो सकते हैं वो सारे पड़ रहे हैं। जुपिटर ग्रहण के भी हिस्सा बनेंगे, शनि की भी दृष्टि है, केतु का प्रभाव है, राहु के तो साथ ही बैठे हुए हैं, मंगल का भी दृष्टि रहेगा। हालांकि मंगल आपके लग्न आपकी राशि के लॉर्ड हैं, लेकिन फिर भी मंगल होते तो एक क्रूर ग्रह ही है। तो पहला 56 डेज जो है ये बहुत ध्यान देने वाला समय होगा। यदि उस चीज को थोड़े देर के लिए छोड़ भी दीजिए तो फर्स्ट हाउस किन चीजों को रिप्रेजेंट करता है? फर्स्ट हाउस का मतलब आप, फर्स्ट हाउस का मतलब आपका शरीर, आपका फेस, आपका सिर, आपके बॉडी पार्ट्स। फर्स्ट हाउस का मतलब समाज में आपका इज्जत, आपकी सोशल स्टैंडिंग, आपका रेपुटेशन। फर्स्ट हाउस का मतलब आपकी एबिलिटीज, आपकी जो क्षमता है।
फर्स्ट हाउस का मतलब आपका एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेबिलिटीज, जो प्रबंधन क्षमता है आपकी, आपकी आदतें, आजीविकोपार्जन के लिए आप क्या करते हैं, इन सभी चीजों को फर्स्ट हाउस रिप्रेजेंट करता है। तो ये समय होगा इन सभी चीजों पर एक दृष्टि डालने की। और नाइन्थ और ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड लग्न में वक्री हो रहे हैं, यानी कि ये बात को भी देखना होगा कि क्या आप अपने धर्म के रास्ते पर हैं। और यहाँ धर्म का मतलब पूजा पाठ वाले धर्म से नहीं है, धर्म का मतलब ड्यूटीज। क्या आप अपने धर्म के प्रति सजग हैं और जो रास्ता आपने लिया हुआ है क्या वो प्रशस्त है या नहीं, आपके खर्चे किन चीज़ों में हो रहे हैं, इन सभी चीज़ों पर एक दृष्टि डालनी होगी। देखना होगा कहीं बदलाव करने की आवश्यकता तो नहीं है, कुछ अनावश्यक चीज़ों को छोड़ने की ज़रूरत तो नहीं है, कुछ फाइन ट्यून करने की आवश्यकता तो नहीं है। और इस समय में इन चीज़ों पर यदि ध्यान देंगे तो फिर आगे के लिए ये जुपिटर, लग्न के जुपिटर आपका मार्ग प्रशस्त करेंगे। बाकी पहले 56 डेज में जुपिटर पर इतने बुरे प्रभाव पड़ रहे हैं कि आपको हर चीज पर ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहले तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा। दूसरा, ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड लग्न में है, बुरी स्थिति में है, तो अनावश्यक खर्चे हो सकते हैं, पिता का स्वास्थ्य खराब हो सकता है। जो लोग भी बिजनेस में है या फिर किसी भी काम में है, उन लोगों को इन 56 डेज में कोई भी इम्पल्सिव काम नहीं करना चाहिए, बिना सोचे समझे कोई इनिशिएटिव नहीं लेना चाहिए और झगड़ा झंझट वगैरह से तो बहुत दूर रहना चाहिए। विद्यार्थियों को बहुत फोकस्ड रहने की आवश्यकता होगी। प्रेग्नेंट महिलाओं को अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा। आपके स्पाउस के लिए भी ये समय हो सकता है बहुत अच्छा ना हो, उनको भी कई तरह की समस्याएं आ सकती हैं। आपको भी अपने व्यवहार, खास करके जो अपने स्पाउस के साथ है या अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ है, उसका बहुत ध्यान रखना चाहिए। जो लोग विदेशों में हैं उन लोगों को भी थोड़ी परेशानियों का अनुभव होगा। लेकिन एक बार ये 56 डेज बीत जाए, एक बार गुरु एवं राहु का साथ छूट जाए और गुरु बिल्कुल स्वतंत्र हो जाए राहु के प्रभावों से, तब फिर यही जुपिटर आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देंगे। आपको ध्यान उस समय विशेष रखना पड़ेगा, खास करके 3 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक, जिस समय में आपके राशि, आपके लगन के लॉर्ड मंगल केतु के साथ होंगे। तो ये जो पहला 56 डेज है, इसका खाली ध्यान रख लीजिए। उसके बाद फिर ये जुपिटर आपके मान सम्मान में वृद्धि देंगे, भाग्य के लिए बहुत अच्छा होगा।
लंबी यात्राओं पर जाने के योग बनेंगे। जो लोग भी क्रिएटिव फील्ड में है वो बहुत अच्छा करेंगे। कुछ लोगों के लिए घर में प्रेगनेंसी, नए सदस्यों के आगमन का शुभ समाचार मिल सकता है। कई लोगों के लिए ये विवाह का अवसर क्रिएट करेगा। नौकरी व्यापार में भी ये नए अवसर क्रिएट करेगा, नए आप डील्स वगैरह साइन कर सकते हैं। तो इस पूरे ट्रांजिट को आप दो भागों में यदि बांट कर चलेंगे और पहला 56 डेज ध्यान रखेंगे तो आप बहुत अच्छा करेंगे इस ट्रांजिट में। और 31 दिसंबर जब तक कि जुपिटर मार्गी नहीं हो जाते तब तक जुपिटर आपको बहुत सारा आपका जो तौर तरीका है उसमें सुधार ला देंगे ताकि आप आगे बहुत अच्छा करेंगे। इस समय में रेमेडीज़ क्या करना चाहिए? हनुमान जी की पूजा करते रहिए, कुछ डोनेशंस करते रहिए नीडी पर्सन्स को। जिस समय 3 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक केतु के साथ मंगल रहेंगे उस समय भगवान कार्तिकेय की भी उपासना कर सकते हैं। जुपिटर को स्ट्रेंथन करने के लिए भगवान विष्णु की भी पूजा कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को करते रहेंगे तो mesha राशि या लग्न वाले बिल्कुल ठीक रहेंगे। vrishabha यानी कि taurus, vrishabha राशि या लग्न वालों के लिए जुपिटर एट्थ और एलेवेंथ लॉर्ड हैं और इस ट्रांजिट में आपके ट्वेल्थ हाउस में बैठकर आपके फोर्थ, सिक्स्थ और एट्थ हाउसेस पर जुपिटर की दृष्टि होगी। फ्रेंड्स, आपका यदि vrishabha राशि या लग्न है तो जुपिटर आप लोगों के लिए बहुत अच्छे प्लैनेट नहीं माने जाते और इस ट्रांजिट में तो एक बहुत ही बुरे भाव में भी बैठे हुए हैं, वक्री हो रहे हैं और ट्वेल्थ हाउस पर बहुत सारे दुष्प्रभाव एक साथ पड़ रहे हैं। ट्वेल्थ हाउस में ग्रहण भी लगेगा, राहु बैठे हुए हैं, मंगल की दृष्टि एक प्रोलॉन्ग्ड पीरियड तक होगी, शनि की दृष्टि है, केतु का प्रभाव है। तो बारहवां हाउस किन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है? बारहवां हाउस एक बहुत अच्छा हाउस नहीं है। ये आपकी बीमारियों को, हॉस्पिटल यात्रा, जेल यात्रा, बदनामी, धोखाधड़ी, सेक्सुअल लाइफ, दिखावा, अनावश्यक दुश्मनी, लॉसेस, खर्चे, एकांतवास, चैरिटी, डोनेशंस, इन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। इन सभी चीज़ों पर एक दृष्टि डालने की आवश्यकता होगी और जो अनावश्यक चीज़ें हैं उनको ये छोड़ने का समय है। जैसे व्यसन है, गलत संगति है। गुरु यहाँ पर वक्री हुए हैं, धर्म के कारक गुरु। यदि अपने धर्म के रास्ते पर चलने की ओर उन्मुख होइएगा इस पीरियड में तो आगे इस पीरियड का लाभ आपको मिलेगा।
और नहीं तो फिर ये ट्वेल्थ हाउस का जो अफ्लिक्शन है ये आपको आगे भी बहुत परेशानी दे सकता है यदि इस समय में सुधार आपने नहीं किया तो। पहला 56 डेज विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होगी। फ्रॉड्स के चक्कर में मत पड़िएगा, गलत लोगों की संगति में मत पड़िएगा, ऑपोजिट सेक्स से एक रेस्पेक्टफुल डिस्टेंस बनाए रखिएगा, स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखिएगा, अनावश्यक दुश्मनी में मत पड़िएगा, नहीं तो केस मुकदमे ये सारी चीज़ें होंगी, खर्चा बढ़ेगा, लॉसेस बढ़ेंगे। जो लोग भी बिजनेस में हैं, जॉब में हैं, प्रोफेशन में हैं, फ्रीलांसर हैं, अपने खर्चों का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। पहला 56 डेज अपने घरेलू माहौल का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, माँ के साथ अपने संबंधों का, माँ के स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। इन जनरल दोनों ही पेरेंट्स का, माता पिता दोनों के स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा। सिक्स्थ हाउस पर गुरु की दृष्टि अगेन स्वास्थ्य पर ध्यान देना है, अनावश्यक दुश्मनी नहीं करनी है, अपने रूटीन को सही करने का प्रयास करना है। कुछ लोगों के लिए विरासत संबंधित परेशानियां भी इस समय में आ सकती है। बहुत शांति से पहला 56 डेज निकालिए। एक बार राहु आपके 11th हाउस में आ जाएंगे और जुपिटर बिल्कुल अकेले रह जाएंगे आपके 12th हाउस में, तो फिर आप देखिएगा 30 अक्टूबर के बाद पीरियड आपके लिए धीरे धीरे अच्छा माहौल क्रिएट करना शुरू करेगा, काफ़ी राहत महसूस करेंगे, घरेलू माहौल में सुधार होगा। कुछ लोगों के लिए ट्रांसफर्स हो सकते हैं, भूमि भवन वाहन से संबंधित फायदे हो सकते हैं। पुराना छोटा मोटा जो भी रोग ऋण दुश्मनी जो भी है उन चीज़ों को भी गुरु सॉल्व करेंगे। विरासत संबंधित चीज़ों में भी आपको लाभ होगा। विदेश यात्रा के लिए आप यदि प्रयासरत थे और उसमें परेशानी आ रही थी वो सॉल्व हो जाएगा। जो लोग भी आध्यात्म के क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं उनके लिए बड़ा ही अच्छा समय सिद्ध हो सकता है ये। जो लोग भी इंश्योरेंस में हैं, रिसर्च के फील्ड में हैं, ट्वेल्थ में बैठे हुए गुरु और उनकी दृष्टि एट्थ पर बहुत अच्छा काम करेगी। रेमेडीज़ आपको क्या करना चाहिए? भगवान विष्णु और लक्ष्मी की उपासना आपको करते रहनी चाहिए इस टाइम में, और देवी की पूजा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। कुछ फूड डोनेशंस ये सब यदि करते रहेंगे तो बिल्कुल ठीक रहेंगे। मिथुन यानी कि gemini, मिथुन राशि या लग्न वालों के लिए जुपिटर सेवेंथ और टेंथ लॉर्ड हैं और इस ट्रांजिट में आपके एलेवेंथ हाउस में बैठकर आपके थर्ड, फिफ्थ और सेवेंथ हाउस पर दृष्टि डालेंगे। फ्रेंड्स, एलेवेंथ हाउस है आपके गेन्स का, आपके एस्पिरेशंस का, आपकी आकांक्षाओं का, आपके मित्रों का, आपके बड़े भाई बहनों का, विदेशों के साथ कोलैबोरेशन का, धन संग्रह का, इन सभी चीजों पर एक अभी दृष्टि डालनी होगी। और जुपिटर सेवेंथ लॉर्ड भी हैं और टेंथ लॉर्ड भी हैं। धन आगमन के जो जो भी संसाधन हैं और आपका कार्य क्षेत्र जो करते हैं आप धन कमाने के लिए, इन सभी चीजों पर एक पुनरावलोकन का समय है। इन सभी चीजों को रिविजिट करने का समय है। जहां आवश्यक है वहां सुधार लाना होगा, फाइन ट्यूनिंग करना होगा, अनावश्यक चीजों को छोड़ना होगा। ये सब चीज जब अभी करेंगे तो फिर आगे जाकर एलेवेंथ हाउस से संबंधित चीजों में आपको लाभ मिलेगा। एलेवेंथ हाउस पर इतना सारा अफ्लिक्शन रहेगा, मंगल की दृष्टि, शनि की दृष्टि, राहु एवं केतु का प्रभाव, ग्रहण का प्रभाव, तो आमदनी के साधनों पर इस समय में दबाव बनेगा। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है कि आमदनी बिल्कुल बंद होने के कगार पर पहुंच जाए। मित्रों से इस समय में सावधानी चाहिए। जो आपके परिचित लोग हैं उनके साथ आपका व्यवहार किस तरीके का है, इसका बहुत ही ध्यान रखिएगा। सेवेंथ लॉर्ड भी हैं जुपिटर, वक्री हो रहे हैं, बुरे प्रभाव हैं उन पर, तो आपके जीवन साथी, आपके स्पाउस, आपके पार्टनर्स, इनके स्वास्थ्य से संबंधित चिंताएं हो सकती है। इनके साथ आपका जो एटीट्यूड, आपका व्यवहार है, उसका बहुत ध्यान रखिएगा। जुपिटर की दृष्टि थर्ड, फिफ्थ और सेवेंथ पर है। बच्चों से संबंधित चीज़ों की भी चिंता इस समय में करनी चाहिए। और जो इनिशिएटिव्स लेने जा रहे हैं, खास करके वर्क से संबंधित जो भी काम, कुछ नया काम अभी करना चाहते हैं, मैं तो कहूँगा कि अभी एटलीस्ट पहला 56 डेज करने का प्रयास नहीं कीजिएगा। एक बार जुपिटर राहु से अलग हो जाए, राहु आपके टेंथ हाउस में आ जाए और जुपिटर अकेले रह जाएं आपके एलेवेंथ हाउस में, उसके बाद फिर आपको सारे अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आप देखिएगा आपका एनर्जी लेवल्स बहुत अच्छा हो जाएगा। आपके इर्द गिर्द के जो लोग हैं, आपके बड़े भाई बहन हैं, आपके सुपीरियर्स हैं, आपके परिचित लोग हैं, आपका नेटवर्क सर्कल है, इन लोगों के सहयोग से आप अच्छा करना शुरू करेंगे। नए अपॉर्चुनिटीज़ के दरवाजे ये जुपिटर खोलेंगे आपके लिए। क्रिएटिव फील्ड में काम करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा है। आपके बच्चे बहुत अच्छा करेंगे। आप यदि विद्यार्थी हैं तो प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत अच्छा करेंगे। आपका इंटेलेक्ट का लेवल बहुत अच्छा रहेगा। कुछ लोगों के लिए विवाह का मार्ग भी प्रशस्त होगा। कुछ लोगों के लिए लव मैरिज मैरिज में कन्वर्ट हो सकता है। तो इसको दो भाग में बांट कर देखेंगे और उसके अनुसार यदि चलेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। मिथुन राशि या लग्न वालों को चाहिए भगवान गणेश की उपासना करते रहें और गायों की सेवा करें। ये सब आप करते रहेंगे तो आपके लिए ये ट्रांजिट बहुत अच्छा ट्रांजिट साबित होगा अंततोगत्वा। कर्क यानी कि cancer, कर्क राशि या लग्न वालों के लिए जुपिटर सिक्स्थ और नाइन्थ लॉर्ड है और इस ट्रांजिट में आपके टेंथ हाउस में बैठकर आपके सेकंड, फोर्थ और सिक्स्थ पर उनकी दृष्टि होगी। फ्रेंड्स, टेंथ हाउस आपका कैरियर का, आपका प्रोफेशन का, आपका पावर, आपका पोजीशन, समाज में आपका नाम, अर्थव्यवस्था, आपकी दक्षता, पिता, इन सभी चीजों को रिप्रेजेंट करता है। यहां पर आपके भाग्य भाव के स्वामी हैं तो ये बहुत अच्छी स्थिति है। लेकिन दिक्कत क्या है कि जुपिटर बहुत कंफर्टेबल नहीं है, उन पर बहुत सारे क्रूर और पाप ग्रहों का प्रभाव है। जुपिटर ग्रहण के भी हिस्सा बनेंगे, आपके टेंथ हाउस में ग्रहण लगेगा, टेंथ हाउस में गुरु चांडाल बना हुआ है। अभी अपने कैरियर पर एक दृष्टि डालने की आवश्यकता होगी। हो सकता है बहुत सारे चीज़ों में बदलाव करना पड़ेगा। आप किस तरीके से काम कर रहे हैं, आपके बॉसेस के साथ आपके संबंध कैसे हैं, अपने कलीग्स के बीच में आपका रवैया क्या है, अपने टारगेट्स को आप किस तरीके से अप्रोच कर रहे हैं, काम करने में आपको मन लग रहा है या नहीं, आप खुश हैं या नहीं अपने काम में, क्या आप वर्क चेंज करना चाहते हैं, इन तमाम चीज़ों पर ध्यान देना होगा। जहां आवश्यक हो वहां बदलाव करने होंगे, तब जाकर आगे का रास्ता प्रशस्त होगा। पहले 56 डेज चाहे तो आप किसी भी काम में हो, आपको बहुत सावधानी रखनी होगी। जुपिटर की दृष्टि सेकंड, फोर्थ और सिक्स्थ पर है, आपके सिक्स्थ और नाइन्थ के लॉर्ड भी हैं। स्वास्थ्य संबंधित चिंताएं भी खड़ी कर सकते हैं, पिता के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल असर डाल सकते हैं, आपके आमदनी पर एक दबाव बना सकते हैं, बोलचाल, आपका स्पीच खराब हो सकता है, घरेलू माहौल खराब हो सकता है। इस समय में कोई भी नया प्रॉपर्टी, भूमि, भवन, वाहन वगैरह खरीदने का प्रयास नहीं करना चाहिए। अनावश्यक किसी के साथ इस समय में झगड़ा झंझट वगैरह में नहीं पड़ना चाहिए। और ख़ास करके जो लोग भी पब्लिक लाइफ में हैं, नेतागिरी में हैं या गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, इन सभी लोगों को काफ़ी ध्यान इस समय में रखना चाहिए। आप लोगों को चाहिए इस समय में बिल्कुल लो प्रोफाइल मेंटेन करके सिर झुकाकर और बस अपना काम करें।
एक बार राहु और जुपिटर अलग हो जाएंगे, उसके बाद आप देखिएगा यही जुपिटर आपको बहुत अच्छा फल देना शुरू करेंगे। कैरियर के नए अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों के लिए खुलेंगे। कुछ लोगों को हो सकता है प्रमोशन वगैरह मिल जाए, कुछ लोगों को मनचाहा ट्रांसफ़र मिल जाए, घर, भूमि, भवन, वाहन, ये सब चीज़ खरीदने के मौके बन सकते हैं। धन संचय आप देखिएगा आपका फिर से होना शुरू हो जाएगा। स्वास्थ्य संबंधित जो भी चिंताएं थी उस पर भी आप अच्छा काम करेंगे। टेंथ हाउस का मतलब अच्छे डॉक्टर्स, अच्छा एडवाइस भी इस समय में आपको मिलेगा। तो कुल मिलाकर पहला 56 डेज ध्यान रखना है और उसके बाद 31 दिसंबर तक ये जुपिटर आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देंगे। आप लोगों को क्या रेमेडीज़ करना चाहिए? भगवान शिव की पूजा बहुत आवश्यक है। आप लोगों के ऊपर अभी शनि का ढैया चल रहा है, हनुमान जी की पूजा करते रहिए और नीडी लोगों को कुछ फूड डोनेशन करते रहिए। मन थोड़ा सा अशांत रह सकता है ढैया के वजह से भी और टेंथ हाउस में इतने सारे बुरे प्रभावों के वजह से भी। मेडिटेशन बहुत अच्छा काम करेगा। स्पिरिचुअल जितना रहिएगा तो वो 56 डेज जिसकी मैंने बात की वो काटने में आपको बहुत मदद मिल जाएगा। सिंह यानी कि leo, सिंह राशि या लगन वालों के लिए जुपिटर पांचवें एवं आठवें हाउस के स्वामी हैं। इस ट्रांजिट में आपके नाइन्थ हाउस में बैठकर आपके लग्न, आपके तीसरे हाउस और आपके पांचवें हाउस पर जुपिटर की दृष्टि होगी। फ्रेंड्स, जुपिटर आप लोगों के मित्र हैं, त्रिकोण के स्वामी हैं, बहुत अच्छे प्लैनेट हैं। लेकिन इस ट्रांजिट में आपके नाइन्थ हाउस पर और जुपिटर पर जितने भी पाप और क्रूर ग्रह हैं उनके प्रभाव हैं। नाइन्थ हाउस में ग्रहण भी लग रहा है। नाइन्थ हाउस किन चीजों का है? आध्यात्म का है, पिता का है, आपके गुरुओं का है, मेंटर्स का है, उच्च शिक्षा का है, लंबी यात्राओं का है। फिफ्थ हाउस के भी लॉर्ड हैं जुपिटर, एट्थ हाउस के भी लॉर्ड हैं। फिफ्थ हाउस अगेन शिक्षा, आपके बच्चे, आपकी क्रिएटिविटी, लव अफेयर्स। आठवां हाउस यानी कि विरासत, इनहेरिटेंस, विल्स, लीगसीज, आपका स्वास्थ्य, इन सभी चीज़ों पर ध्यान देना पड़ेगा। इनका पुनरावलोकन, इसके इन चीज़ों के प्रति एक इंट्रोस्पेक्शन का समय होगा। ये कहाँ सुधार करना है, किन चीज़ों को छोड़ना है, किन चीज़ों को ऐड करना है, व्यवहार में कहाँ बदलाव लाना है, ये सब चीज़ अभी देखेंगे जब तक जुपिटर वक्री हैं तो आगे इन्हीं सब चीज़ों से संबंधित फायदे आपको मिलेंगे।
पहला 56 डेज बहुत ध्यान रखिएगा। सिंह वालों का एटीट्यूड, गुस्सा थोड़ा वैसे भी ज़्यादा रहता है, शांत रहने की आवश्यकता है। फिफ्थ और एट्थ लॉर्ड हैं, किसी भी तरीके का रिस्क, किसी भी तरीके के स्पेक्यूलेशन वगैरह में मत पड़िएगा। लगन पर भी दृष्टि है, एट्थ लॉर्ड हैं, हेल्थ में परेशानियां आ सकती हैं। थर्ड हाउस पर दृष्टि है, कुछ अनावश्यक झगड़ा वगैरह में मत नहीं पड़ना चाहिए, कोई भी रिस्की काम इस समय में नहीं करना चाहिए। ये सब चीज पर यदि ध्यान देंगे तो आप ठीक रहेंगे। 56 डेज के बाद, थर्टीएथ अक्टूबर के बाद एक बार राहु और जुपिटर अलग हो जाएंगे, फिर नाइन्थ हाउस के जुपिटर आपको बहुत अच्छा प्रभाव देंगे। फिफ्थ हाउस के लॉर्ड यदि नाइन्थ हाउस में हो और वहां से आपके लगन को भी देखें, फिफ्थ को भी देखें, थर्ड को भी देखें, तो आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, एनर्जी लेवल्स आपका बहुत अच्छा हो जाएगा, हेल्थ, कॉन्फिडेंस, समाज में आपका नाम, ऐश्वर्य, इन सभी चीज़ों में वृद्धि होगी। नाइन्थ हाउस में जब जुपिटर रहेंगे, कुछ लोगों के लिए विवाह का मार्ग भी ये प्रशस्त करेंगे। विद्यार्थियों के लिए ये समय बहुत अच्छा हो जाएगा। तो आपको इस पूरे ट्रांजिट को दो भागों में बांट कर देखना है और याद रखिएगा, आपके लग्न, आपकी राशि के लॉर्ड भी ग्रहण का हिस्सा होंगे, तो अक्टूबर में विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। रेमेडीज क्या करना चाहिए? सूर्य की उपासना, आदित्य हृदय स्तोत्र, भगवान विष्णु की उपासना, मेडिटेशन, क्योंकि मन अशांत ग्रहण के समय में हो सकता है। ये सब चीजें यदि करते रहेंगे तो इस ट्रांजिट का जो भी बुरा प्रभाव है उससे आप बचे रहेंगे। kanya यानी कि virgo, kanya राशि या लग्न वालों के लिए जुपिटर सेवेंथ और टेंथ लॉर्ड है और इस ट्रांजिट में आपके एट्थ हाउस में बैठकर आपके ट्वेल्थ, सेकंड और फोर्थ पर जुपिटर की दृष्टि होगी। फ्रेंड्स, एट्थ हाउस में आपके कैरियर यानी कि टेंथ हाउस के लॉर्ड और आपके रिलेशनशिप्स यानी कि सेवेंथ हाउस के लॉर्ड बैठे हुए हैं। वैसे ही बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, ऊपर से साथ में राहु है, ऊपर से एट्थ हाउस में ग्रहण लगने वाला है, एट्थ हाउस पर शनि की, मंगल की, सभी की दृष्टि होगी, केतु का प्रभाव होगा। ये समय एटलीस्ट पहला 56 डेज बहुत अच्छा समय नहीं है। रिलेशनशिप्स आपके किस तरीके से चल रहे हैं, पार्टनर के साथ, स्पाउस के साथ, अपनी प्रेमिका या प्रेमी के साथ, विरासत संबंधित चीज, आपका स्वास्थ्य, फाइनेंसेस, आपका ससुराल पक्ष के साथ आपका संबंध, और टेंथ हाउस यानी कि आपका कैरियर, आपका जो भी आप काम करते हैं, इन सभी चीज़ों पर एक दृष्टि डालने की आवश्यकता होगी जब तक जुपिटर वक्री हैं। ये समय है 119 दिनों का, जिन भी क्षेत्रों का मैंने नाम लिया उनमें सुधार लाने का, उनमें बदलाव लाने का, जो चीज़ें काम नहीं कर रही हैं उनको छोड़ने का, नए चीज़ों को ऐड करने का। थोड़ा कष्ट होगा, लेकिन आप ये होमवर्क यदि करेंगे तो आगे के लिए आपका जो रास्ता है वो साफ होगा, अच्छा होगा। पहले 56 डेज में अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना चाहिए। वाहन वगैरह चलाते हैं तो काफ़ी ध्यान से चलाना चाहिए। एट्थ हाउस में जुपिटर राहु हैं, इतना बुरा प्रभाव है एट्थ हाउस पर, हो सकता है कुछ लोगों के विरुद्ध कोई फाइनेंशियल इंक्वायरी वगैरह बैठ जाए, कोई बदनामी वगैरह हो, इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना होगा। अपने स्पीच के वजह से, अपने एटीट्यूड के वजह से आपके आमदनी के सोर्सेज पर दबाव बन सकता है, लॉसेज हो सकते हैं, घर का माहौल खराब हो सकता है, आमदनी में कमी आ सकती है। तो आपको एटलीस्ट ये पहला 56 डेज बहुत काम और कंपोज्ड रहना पड़ेगा। व्याकुलता होगी, मन उद्विग्न रहेगा, अनिर्णय की स्थिति होगी, लेकिन शांत यदि रहेंगे, थोड़ा स्पिरिचुअल रहेंगे, रिएक्टिव मोड में नहीं रहेंगे तो 56 डेज कट जाएगा। और एक बार राहु और जुपिटर अलग-अलग हो गए, जुपिटर जब स्वतंत्र हो जाएंगे तो यही जुपिटर फिर आपको थोड़ा राहत देंगे। एट्थ हाउस में जुपिटर अपने मित्र की राशि में इतना बुरा प्रभाव नहीं देंगे, क्योंकि वहां से ये अच्छे भावों को एक तरीके से देखेंगे भी। बारहवां भाव मतलब विदेशों के साथ संबंध के लिए अच्छा रहेगा, लंबी यात्राओं के लिए अच्छा रहेगा, लॉसेज को कम करने में मदद करेंगे जुपिटर। सेकंड हाउस यानी कि आमदनी का सोर्सेज खड़ा करेंगे आपके लिए, लोगों के साथ रिलेशंस ठीक करेंगे। फोर्थ हाउस पर दृष्टि रहेगा, मतलब घर, भूमि, भवन, वाहन, इन चीज़ों से संबंधित कुछ अच्छे डेवलपमेंट्स करवा सकते हैं। घर पर मांगलिक कार्य हो सकते हैं। तो पहला 56 डेज जो है 4 सितंबर से लेकर 30 अक्टूबर तक विशेष सावधानी आप लोगों को रखनी होगी। एट्थ हाउस में जुपिटर हैं। एट्थ हाउस स्पिरिचुअलिटी का भी होता है, थोड़ा स्पिरिचुअल रहिए, अच्छे लोगों की संगति रखिए, अपने कर्म को अच्छा रखिए, डिसिप्लिन को अच्छा रखिए।
गाय को हरा चारा खिलाइए और विष्णु भगवान और देवी की पूजा करते रहिए। ये रेमेडीज आपके लिए बहुत अच्छा काम करेंगे। tula यानी कि libra, tula राशि या लग्न वालों के लिए जुपिटर थर्ड और सिक्स्थ लॉर्ड हैं और इस ट्रांजिट में आपके सेवेंथ हाउस में बैठकर आपके एलेवेंथ, फर्स्ट और थर्ड हाउस पर इनकी दृष्टि होगी। फ्रेंड्स, tula वालों के लिए जुपिटर एक बहुत अच्छे प्लैनेट नहीं है, थर्ड और सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड हैं और यहाँ सेवेंथ हाउस में वक्री हो रहे हैं। अब स्थिति यह है कि सेवेंथ हाउस में न तो जुपिटर को अच्छा माना जाता है और न ही राहु को अच्छा माना जाता है। सेवेंथ हाउस में आपका गुरु चांडाल भी बना हुआ है, सेवेंथ हाउस पर सारे पाप एवं क्रूर ग्रहों का प्रभाव भी है। सेवेंथ हाउस किन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है? आपके बिजनेस को रिप्रेजेंट करता है, आपके सोशल स्टेटस को रिप्रेजेंट करता है, विदेशों के साथ आपके संबंधों को रिप्रेजेंट करता है, आपका विवाह, आपका बिजनेस, इन सभी चीज़ों को रिविजिट करने की आवश्यकता होगी। इन क्षेत्रों में आप जो भी आपके क्रियाकलाप हैं वो किस तरीके के हैं, इस पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। क्या चीज़ें करनी है, क्या चीज़ें ज़्यादा हो रहा है, क्या चीज़ कम हो रहा है, किस चीज़ पर ज़्यादा बल देने की आवश्यकता है, चीज़ों को रिविजिट करना पड़ेगा, फाइन ट्यून करना पड़ेगा, सुधार लाना पड़ेगा। ये सब यदि करेंगे तो आगे के लिए आपके लिए रास्ता सुगम होगा। अभी फिलहाल थर्ड और सिक्स्थ लॉर्ड सेवेंथ में वक्री हैं और सेवेंथ पर इतना बुरा प्रभाव किसी भी तरीके का संबंध, चाहे तो वो आपके जीवन साथी के साथ हो, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, बिजनेस पार्टनर्स, संबंधों पर ध्यान देना पड़ेगा। कोई भी काम ऐसा नहीं करना होगा कि संबंध खराब हो। जुपिटर इस बात पर भी सोचने को मजबूर करेंगे कि कौन सा संबंध काम कर रहा है, कौन सा नहीं कर रहा है, किसको छोड़ना चाहिए, किसको आगे जारी रखना चाहिए। सेवेंथ हाउस पर चूंकि इतने सारे पाप और क्रूर ग्रहों का प्रभाव है, सेवेंथ हाउस में ग्रहण भी लग रहा है, इसलिए अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। जो लोग भी बिजनेस में हैं उनको विशेष सतर्कता पहले 56 डेज में रखनी होगी। कोई भी इम्पॉर्टेंट कॉन्ट्रैक्ट, कोई भी इम्पॉर्टेंट डील वगैरह साइन करते हैं, बहुत ध्यान रखिएगा। सेवेंथ हाउस पर इतना दुष्प्रभाव, आपका क्रियाकलाप, आपका एटीट्यूड, आप कोई ऐसा काम मत कर दीजिएगा जिसके वजह से समाज में आपका नाम खराब हो। ऑपोजिट सेक्स के प्रति अपने रवैये का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा। 56 डेज के बाद एक बार राहु एवं जुपिटर अलग-अलग हो जाएंगे, तब ये जितने भी मैंने दुष्प्रभाव बताए उसमें थोड़ा सा आपको राहत मिलेगा। सेवेंथ हाउस में बैठकर जुपिटर आपके एलेवेंथ को भी देख रहे हैं, फर्स्ट को भी देख रहे हैं और थर्ड को भी देख रहे हैं।
उसके बाद आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, एनर्जी लेवल्स आपका अच्छा होगा, कॉन्फिडेंस में भी वृद्धि होगी, कम्युनिकेशन आपका बहुत सधा हुआ होगा और इन सभी चीज़ों के वजह से नए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगे, अच्छे लोगों के साथ मित्रता होगी, बड़े भाई बहनों का, अपने सुपीरियर्स का आशीर्वाद मिलेगा। तो पहला 56 डेज ध्यान देने की आवश्यकता है। आप लोगों को भी चाहिए विष्णु एवं लक्ष्मी की पूजा करें। अच्छी बात यह है कि जिस दिन गुरु वक्री हो रहे हैं उसी दिन से शुक्र मार्गी हो रहे हैं। थोड़ा सा फूड डोनेशन वगैरह करते रहिए। छोटी बच्चियों को कुछ स्वीट्स डोनेट किया कीजिए कभी-कभी। ये सब रेमेडीज आपके लिए बहुत अच्छा काम करेंगे। वृश्चिक राशि या लगन वालों के लिए जुपिटर सेकंड और फिफ्थ लॉर्ड हैं, सिक्स्थ में बैठकर आपके टेंथ, ट्वेल्थ और सेकंड को देख रहे हैं। फ्रेंड, सिक्स्थ हाउस किन चीजों का होता है? सिक्स्थ हाउस होता है आपके स्वास्थ्य का, पुराने लोन्स का, कंपटीशन का, आपके डेली रूटीन का, मामा पक्ष का, आपके पेट्स का, इन सभी चीज़ों पर। इसके अलावे अपनी शिक्षा पर, अपने बच्चों पर, इन सभी चीज़ों का आपको इस समय में ध्यान रखना होगा। इस पर एक दृष्टि डालनी होगी, इनका पुनरावलोकन करना होगा, इनको रिविजिट करना होगा। कुछ आवश्यक बदलाव हैं तो वो बदलाव करना चाहिए, कुछ चीज़ों को यदि छोड़ना है तो छोड़िए, कुछ नए चीज़ों को ऐड करना है तो ऐड कीजिए, क्योंकि ये जो इस समय में आप नए चीज़ों का आप समावेश करेंगे, इससे आपके आगे का मार्ग जो है वो बहुत सुगम होगा। पहला 56 डेज बहुत ध्यान रखने की आवश्यकता है, क्योंकि सिक्स्थ हाउस पर बहुत सारा दुष्प्रभाव है। यही ग्रहण भी लगेगा, गुरु चांडाल बना हुआ है, केतु का प्रभाव है, शनि की दृष्टि है। तो पहला 56 डेज आपको किसी भी झगड़े में, वाद विवाद में नहीं पड़ना चाहिए। वर्क प्लेस पर बिल्कुल शांति से काम करना चाहिए। अपने एक्सरसाइज का एक रूटीन बनाकर रखना चाहिए। खान पान का ध्यान रखना चाहिए। सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं जुपिटर, सिक्स्थ में बैठे हुए हैं और इतना बुरा प्रभाव है उन पर। खान पान की वजह से भी स्वास्थ्य खराब हो जाएगा। वाणी का बहुत ध्यान रखना होगा, नहीं तो वर्क प्लेस पर परेशानी आ जाएगी। टेंथ पर दृष्टि है। अपने बॉसेस वगैरह के साथ, कलीग्स के साथ जब बातचीत करते हैं बहुत सावधानी से। जो लोग भी किसी भी सरकारी महकमे में काम करते हैं या फिर पब्लिक लाइफ में हैं, उनको विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। यात्राओं पर जाने के समय में पूरी तैयारी के साथ जाइएगा, फिर भी गड़बड़ियां हो सकती है।
आमदनी के साधन पर प्रेशर हो सब बढ़ सकता है। तो पहला 56 डेज ध्यान रखना है। 56 डेज के बाद एक बार राहु जुपिटर से अलग हो जाएंगे तो यही जुपिटर सिक्स्थ में बैठकर जब टेंथ को देखेंगे तो नए अपॉर्चुनिटीज के दरवाजे खोलेंगे। सेकंड को देखेंगे इसलिए इनकम में बढ़ोतरी होगी। सेकंड को देखेंगे इसलिए आपका स्पीच अच्छा होगा। सिक्स्थ में बैठे हुए हैं इसलिए आप पेंडिंग कार्यों को पूरा करेंगे। वर्क प्लेस पर अपने सबॉर्डिनेट्स का आपको साथ मिलेगा। मामा पक्ष के साथ संबंध ठीक होंगे। ट्वेल्थ पर दृष्टि होगी जुपिटर की। लंबी यात्राओं का जो आप प्रयास कर रहे थे पहले से और जिसमें परेशानी आ रही थी वो सुगम होगा। क्या करना चाहिए आप लोगों को? देखिए, 3 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक आपके राशि, आपके लगन के स्वामी मंगल की स्थिति बहुत अच्छी नहीं रहेगी। वो केतु के साथ रहेंगे और ग्रहण का हिस्सा भी बनेंगे। आपके ऊपर ढैया भी चल रहा है, खास करके उन लोगों के लिए जिनकी राशि वृश्चिक है। तो इसलिए क्या करना होगा, आपको हनुमान जी की पूजा तो करनी ही चाहिए। ढैया के वजह से मानसिक उद्विग्नता, एंग्जाइटी बहुत सारे लोगों पर होगा, उनको मेडिटेशन अवश्य करना चाहिए। भले ही 15 मिनट कीजिए, लेकिन रोज मेडिटेशन कीजिए। विष्णु भगवान की पूजा करते रहिए और कुछ चैरिटी, कुछ डोनेशंस करते रहिए। इन चीज़ों को आप करते रहेंगे तो बिल्कुल ठीक रहेंगे। धनु यानी कि sagittarius, धनु राशि या लग्न वालों के लिए जुपिटर आपके लग्न, आपकी राशि के स्वामी है और फोर्थ हाउस के स्वामी है। इस ट्रांजिट में आपके फिफ्थ हाउस में बैठे हैं और वहां से नाइन्थ पर, एलेवेंथ पर और फर्स्ट पर दृष्टि है। फ्रेंड्स, फिफ्थ हाउस का मतलब शिक्षा, फिफ्थ हाउस का मतलब प्रेम संबंध, फिफ्थ हाउस का मतलब स्पेकुलेटिव एक्टिविटीज, फिफ्थ हाउस का मतलब क्रिएटिविटी। इन सभी चीजों पर आपको ध्यान देना होगा इस टाइम में। जुपिटर की दृष्टि नाइन्थ पर है, एलेवेंथ पर है और लग्न पर भी है। स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। जो लोग विदेशों में हैं, जो लोग उच्च शिक्षा में हैं, जो लोग ट्रैवल करेंगे इस बीच में, उन लोगों को पहले 56 डेज बहुत सावधानी रखनी होगी, क्योंकि जुपिटर पर एक तरीके से बुरे प्रभावों का अंबार लगा हुआ है। आमदनी के सोर्सेज पर भी दबाव बढ़ेगा। एक अनिर्णय की स्थिति बहुत सारे लोगों के लिए होगी। फिफ्थ हाउस में गुरु चांडाल बना हुआ है, शनि की दृष्टि है, ग्रहण लगेगा। प्रेग्नेंट महिलाओं को बहुत ध्यान रखना चाहिए। कोई भी speculation, risk, gambling, share market में डील करने वाले लोग, इन सभी लोगों को बहुत सावधानी रखनी होगी। और आइडियाज, कोई वाइल्ड आइडिया पर तो काम बिल्कुल नहीं करना चाहिए। नया काम इम्पल्स में बिल्कुल नहीं शुरू करना चाहिए। पहला 56 डेज कोई भी एडवेंचर ट्रिप वगैरह में कोई भी डेंजरस काम वगैरह ना करें तो बहुत अच्छा रहेगा, नहीं तो इन सभी चीज़ों का प्रतिकूल प्रभाव आप पर पड़ेगा। एक बार जुपिटर और राहु अलग-अलग हो जाएं और जुपिटर बिल्कुल स्वतंत्र हो जाएं राहु के प्रभावों से, तो यही जुपिटर फिफ्थ हाउस में बैठकर आपको हर वो चीज़ देंगे जिसकी आप कामना कर रहे हैं। जो लोग भी शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, जो लोग भी विद्यार्थी हैं, उन लोगों के लिए ये जुपिटर बहुत कमाल का कंसंट्रेशन, इंटेलेक्ट, सफलता, प्रतियोगी परीक्षाओं में सभी चीज़ें देंगे। जो लोग भी बच्चों के आकांक्षी हैं, नया फैमिली शुरू करना चाह रहे हैं, समय प्रशस्त होगा। जो लोग भी क्रिएटिव आइडियाज़ पर काम करते हैं, जो लोग भी किसी स्टार्टअप वगैरह में या जो लोग भी कोई नया चीज़ शुरू करना चाह रहे हैं, नए आइडिया पर काम करना चाह रहे हैं, उनके लिए उसके बाद 30 अक्टूबर के बाद बड़ा ही अच्छा समय खुलेगा। लग्न पर भी दृष्टि होगी जुपिटर की, कॉन्फिडेंस लेवल आपका बहुत अच्छा हो जाएगा। एलेवेंथ पर दृष्टि होगी जुपिटर की, नाइन्थ पर दृष्टि होगी। विदेश जाने के लिए अच्छा है, अच्छे लोगों के साथ परिचय, बड़े भाई बहनों का सहयोग, नेटवर्क सर्कल्स, नए नेटवर्क्स में जुड़ना, मार्केटिंग वगैरह से जो लोग जुड़े हुए हैं बहुत अच्छा करेंगे। तो पहला 56 डेज आपको ज़्यादा ध्यान रखना है और रेमेडीज़ में आपको भगवान विष्णु की उपासना करते रहनी चाहिए, थोड़ा बहुत चैरिटी करते रहिए, खास करके जो भी क्लीनिंग कम्युनिटी है, साफ सफाई करने वाले लोग हैं, उन लोगों को थोड़ा बहुत कुछ डोनेट करते रहिएगा, देवी की पूजा करते रहिएगा, तो आपके लिए ये समय बढ़िया रहेगा। मकर राशि या लग्न वालों के लिए जुपिटर थर्ड और ट्वेल्थ लॉर्ड हैं और इस ट्रांजिट में आपके फोर्थ हाउस में बैठकर आपके एट्थ, टेंथ और ट्वेल्थ को देखेंगे। फ्रेंड्स, जुपिटर आपके स्वामी शनि के मित्र नहीं है, लेकिन इस ट्रांजिट में जुपिटर फोर्थ हाउस में है। फोर्थ हाउस जुपिटर के लिए अच्छा हाउस माना जाता है, क्योंकि कालपुरुष कुंडली में आप देखिएगा तो कालपुरुष कुंडली के फोर्थ हाउस में ही आकर जुपिटर एग्जॉल्टेड होते हैं, उच्च के होते हैं। तो पोजीशन में तो जुपिटर ठीक है, लेकिन फोर्थ हाउस पर बहुत सारे ग्रहों का दुष्प्रभाव पड़ रहा है इस समय में। राहु साथ में है, फोर्थ हाउस में ग्रहण भी लगेगा, केतु का प्रभाव है, मंगल की दृष्टि होगी, तो फोर्थ हाउस से संबंधित चीजों में सावधानी ज्यादा रखनी होगी। और फोर्थ हाउस में Jupiter Retrograde हो रहा है, इसका मतलब फोर्थ हाउस से संबंधित चीजों पर थोड़ा सा काम करने की आवश्यकता है आपके लिए इन 119 दिनों में। घरेलू सुख है, आपका शिक्षा है, भूमि, भवन, वाहन, जुपिटर आपके थर्ड और ट्वेल्थ लॉर्ड भी हैं। विदेशों के साथ आपके संबंध, छोटी बड़ी यात्राएं, इन सभी चीज़ों पर, वैवाहिक सुख, इन सभी चीज़ों पर एक दृष्टि डालने की आवश्यकता है और ये देखने की आवश्यकता है कि इन चीज़ों में कुछ सुधार किया जा सकता है क्या। पहले 56 डेज आपको बहुत सावधानी रखनी होगी अपने हार्ट के स्वास्थ्य का। घर के दरवाजों में इस समय में देखिएगा परेशानी आ सकती है, माता-पिता का स्वास्थ्य खराब हो सकता है। जो लोग भी कृषि एवं पशुपालन के कार्यों से जुड़े हुए हैं उन लोगों को इस समय में परेशानियां आ सकती है। आपके घर पर जो डोमेस्टिक अप्लायंसेज हैं, फ्रिज, टीवी, वॉशिंग मशीन, इन सभी चीज़ों में आप देखिएगा कि परेशानी आ सकती है। सुख में कमी, घर में अनावश्यक झगड़े, मतभेद, खींचतान। एट्थ हाउस पर भी दृष्टि है जुपिटर की, तो स्वास्थ्य में भी परेशानी आ सकती है। टेंथ पर दृष्टि है, कैरियर से संबंधित डिसीशंस कोई गलत इस समय में मत ले लीजिएगा, अनावश्यक खर्चों से बचिएगा। इन चीज़ों का ध्यान आपको रखना होगा। हाँ, जुपिटर और राहु एक बार अलग हो जाएंगे। राहु जब आपके फोर्थ हाउस से निकल जाएंगे और जुपिटर सिर्फ फोर्थ हाउस में रह जाएंगे, उसके बाद आप देखिएगा ये जुपिटर आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देंगे। मान सम्मान में वृद्धि, कई लोगों का, जिन लोगों के लिए भी विवाह वगैरह में दिक्कतें आ रही थी वो प्रॉब्लम सॉल्व होंगे। विद्यार्थियों के लिए बड़ा अच्छा समय हो जाएगा। टेंथ हाउस पर दृष्टि होगी जुपिटर की, बहुत लोगों के लिए नए अपॉर्चुनिटीज़ आ जाएंगे। विदेश जाने का कार्यक्रम बहुत लोगों का बन सकता है। एट्थ हाउस पर दृष्टि होगी जुपिटर की, यानी कि जो लोग भी रिसर्च के फील्ड में हैं, इंश्योरेंस के फील्ड में हैं, आध्यात्म के क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं, एस्ट्रोलॉजर्स हैं, उन लोगों के लिए बड़ा ही अच्छा हो जाएगा। विल्स, लीगसीज, है ना, विरासत संबंधित जो भी चीज़ें हैं उन चीज़ों को भी ये जुपिटर सही करेंगे। साढ़े साती का लास्ट फेज चल रहा है, हनुमान जी की पूजा करते रहिएगा। पहले 56 डेज में मन को शांत रखिएगा, मेडिटेशन आवश्यक है। किसी एकांत जगह में बैठकर थोड़ा मेडिटेट करेंगे। ट्वेल्थ पर भी जुपिटर की दृष्टि रहेगी, थोड़ा चैरिटी करते रहेंगे, हनुमान जी की पूजा और शिव जी की पूजा करते रहेंगे तो आप बिल्कुल ठीक रहेंगे। aquarius यानी कि कुंभ, कुंभ राशि या लगन वालों के लिए जुपिटर सेकंड और एलेवेंथ लॉर्ड हैं और इस ट्रांजिट में आपके थर्ड हाउस में वक्री हो रहे हैं, वहां से आपके सेवेंथ, नाइन्थ और एलेवेंथ पर दृष्टि होगी। फ्रेंड्स, थर्ड हाउस आपके इनिशिएटिव्स, पराक्रम, छोटे भाई बहन, पत्र व्यवहार, कम्युनिकेशन, आपके बर्दाश्त करने की क्षमता, आपका कंपिटिटिवनेस, इन सभी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। जुपिटर आपके सेकंड यानी कि धन भाव के भी स्वामी हैं और लाभ भाव के भी स्वामी हैं। इन सभी क्षेत्रों पर एक दृष्टि डालने की आवश्यकता होगी। इन क्षेत्रों से संबंधित चीज़ों का एक बार पुनरावलोकन करना होगा। क्या बदलाव करना है, किन चीज़ों को छोड़ना है, किन चीज़ों में सुधार लाना है, क्या चीज़ काम कर रहा है, क्या चीज़ बिल्कुल नहीं काम कर रहा है। पुनरावलोकन करेंगे, इंट्रोस्पेक्शन करेंगे, इन चीज़ों में बदलाव करेंगे, आगे का रास्ता आपके लिए सुगम होगा। सेकंड और एलेवेंथ लॉर्ड हैं जुपिटर, थर्ड हाउस में इतने बुरे प्रभावों से युक्त रहेंगे। इस समय में अति पराक्रम से आप लोगों को बचना चाहिए और आमदनी के सोर्सेस पर दबाव बढ़ेंगे। सेवेंथ हाउस पर भी दृष्टि है जुपिटर की, सेकंड और एलेवेंथ के लॉर्ड हैं। जो लोग भी बिजनेस में हैं या फिर किसी भी क्षेत्र में काम करते हैं, कोई भी ऐसा काम मत कीजिएगा कि आपके काम पर इसका प्रतिकूल असर हो। जुपिटर आपके रिजॉल्व को टेस्ट करेंगे और जुपिटर नहीं, दूसरे प्लैनेट सभी मिलकर आपके रिजॉल्व को टेस्ट करेंगे, क्योंकि अनुकूलन क्षमता, आपकी अडेप्टेबिलिटी कितनी है उसको भी थर्ड हाउस रिप्रेजेंट करता है। आपके बर्दाश्त करने की क्षमता को थर्ड हाउस रिप्रेजेंट करता है। तो इस समय में ये प्लैनेट्स टेस्ट लेंगे। थर्ड हाउस अति बहादुरी का भी है और बर्दाश्त करने की क्षमता का भी है। बर्दाश्त करना यदि सीखेंगे, यदि उस भावना को बलवान रखिएगा, रिएक्टिव मोड में नहीं रहिएगा, पहले 56 डेज तो सुखी रहिएगा। कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वगैरह साइन करने से पहले बहुत सावधानी रखनी होगी। किसी को भी संबोधित कर रहे हैं, कोई भी पत्र व्यवहार कर रहे हैं, कोई भी ईमेल डाल रहे हैं, शब्दों का चुनाव बहुत सोच समझ कर कीजिएगा। छोटे भाई बहनों के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ किसी भी तरीके के वाद विवाद में बिल्कुल मत पड़िएगा। जो लोग भी विद्यार्थी हैं और किसी प्रतियोगी परीक्षा में बैठना चाह रहे हैं, उन लोगों को काफ़ी मेहनत करना पड़ेगा, काफ़ी फोकस्ड रहना पड़ेगा। 56 डेज के बाद एक बार जैसे ही जुपिटर राहु के प्रभाव से मुक्त होंगे, तब आप देखिएगा फेज बिल्कुल चेंज हो जाएगा। आपकी कंपिटिटिवनेस भी बढ़ जाएगी, कंसंट्रेशन लेवल बढ़ जाएगा। जो लोग भी ब्रोकरेज के फील्ड में हैं, जो लोग भी कम्युनिकेशन के फील्ड में हैं, मीडिया के फील्ड में हैं, मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, किसी ऐसे क्षेत्र से जुड़े हुए हैं जिसमें कंपटीशन इन्वॉल्व हो, for example army, police, sportsman, या जो लोग भी एडवेंचर वगैरह, एडवेंचरस काम करने में जिनकी रुचि होती है, ये सभी आप देखिएगा अच्छा करने लगेंगे। सेकंड और एलेवेंथ के लॉर्ड जब अच्छी स्थिति में होंगे, भले ही वो थर्ड में हो, तो आमदनी में भी वृद्धि होगी, अच्छे लोगों के साथ आपका परिचय बढ़ेगा, जिसके वजह से आपके रुके हुए काम बन जाएंगे। वाणी में भी एक मधुरता आएगी, जिसके वजह से लोग आपके प्रति आकर्षित होंगे। थोड़ा सा साढ़े साती का भी प्रभाव है, खास करके उन लोगों के लिए जिन लोगों का भी चंद्रमा कुंभ का है। शनि बिल्कुल चंद्रमा के ऊपर है। जिनकी राशि है कुंभ, वो थोड़ा सा उद्विग्न, एंक्शियस, टेंशन फील कर सकते हैं। ऐसे सभी लोगों को चाहिए हनुमान जी की पूजा करते रहें, मेडिटेशन आवश्यक है। कुंभ राशि और शिव जी का एक संबंध है, शिव जी की उपासना करें। और थर्ड हाउस पितृ तर्पण को भी रिप्रेजेंट करता है, याद रखिए इसी बीच में पितृपक्ष भी आएगा। बहुत अच्छा रेमेडी रहेगा, अपने पितरों को तर्पण जरूर कीजिएगा उस टाइम में, और इन जनरल भी अपने पितरों को हमेशा धन्यवाद करते रहिए। थर्ड हाउस से संबंधित बुरे प्रभावों से बचने का एक बहुत अच्छा रेमेडी। मीन यानी कि pisces, मीन राशि या लगन वालों के लिए जुपिटर आपके फर्स्ट और टेंथ लॉर्ड हैं और इस ट्रांजिट में आपके सेकंड हाउस में वक्री हो रहे हैं। वहां से आपके सिक्स्थ पर उनकी दृष्टि होगी, एट्थ पर एवं टेंथ पर भी दृष्टि होगी। फ्रेंड्स, आपके लगन के लॉर्ड, आपकी राशि के लॉर्ड और आपके कैरियर के हाउस के लॉर्ड जुपिटर आपके लिए मेन प्लैनेट है, वो आपके धन भाव में वक्री हो रहे हैं। सेकंड हाउस किन चीजों को रिप्रेजेंट करता है? सेकंड हाउस मतलब आपका स्पीच, आपका फैमिली, आपका खान पान, आपके दांतों का, आपके आंखों का स्वास्थ्य, investments, bank balance, bank accounts, इन सभी चीजों पर एक दृष्टि डालने की ओर इशारा कर रहे हैं जुपिटर आपको। इसके अलावे फर्स्ट हाउस यानी कि आपका स्वास्थ्य, टेंथ हाउस यानी कि आपका कैरियर, इन सभी चीजों को रिविजिट करना है। इनमें कोई यदि सुधार आवश्यक है, कुछ चीजें पेंडिंग चल रही हैं, उनको पूरा करने का समय है। ये 119 दिन आप इन चीजों पर यदि ध्यान देंगे तो आगे आने वाला समय आपका बहुत ही सुगम, बहुत ही अच्छा होगा। सेकंड हाउस पर इतने सारे क्रूर प्लैनेट्स का प्रभाव, सेकंड हाउस पर ग्रहण लगना, इसका मतलब है कि ये फाइनेंसेस पर एक प्रेशर क्रिएट करेगा। टेंथ हाउस के लॉर्ड और फर्स्ट हाउस के लॉर्ड पीड़ित हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि स्वास्थ्य पर भी दबाव बनेगा और आपके कार्य क्षेत्र पर भी दबाव बनेगा। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है कि पिता के साथ अनबन हो या पिता के साथ उनका संबंध खराब हो जाए।
इन सभी चीज़ों पर ध्यान देने की आपको आवश्यकता होगी। काम के क्षेत्र में कोई भी जल्दीबाजी मत कीजिएगा, इम्पल्स में आकर कोई भी नया डिसीजन मत ले लीजिएगा। अपने सुपीरियर्स के साथ, खास करके वर्क प्लेस पर अपने संबंध को अच्छा बनाकर रखिएगा, नहीं तो ये 56 डेज में कुछ बड़ा परेशानी खड़ा हो सकता है। स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिएगा और अपने क्रियाकलापों का और वाणी का बहुत ध्यान रखिएगा, नहीं तो परिवार वालों के साथ भी संबंध खराब होगा और आपका हेल्थ भी खराब होगा। 56 डेज के बाद एक बार आपके सेकंड हाउस से जब गुरु चांडाल खत्म हो जाएगा, उसके बाद ये जुपिटर आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देना शुरू करेगा। आप देखिएगा आपका जो भी पेंडिंग काम वगैरह है वो सब भी कंप्लीट हो जाएगा। पुराने लोन्स वगैरह को चुपा चुकाने की दृष्टि में आप कदम उठाएंगे। हेल्थ से संबंधित चीज़ों पर जो भी छोटे मोटे परेशानी है उस पर आप विजय प्राप्त करेंगे। कंपटीटर्स को भी आप जीत पाएंगे। विरासत संबंधित चीज़ों में आपको एक समाधान मिलेगा। जो लोग भी रिसर्च वगैरह के फील्ड में हैं, आध्यात्म को फॉलो करना चाहते हैं, ऑकल्ट साइंसेस सीखना चाहते हैं, उन लोगों के लिए भी बड़ा बढ़िया पीरियड है। नए अपॉर्चुनिटीज़, ट्रांसफर्स, प्रमोशंस, स्टेटस में बढ़ोतरी और सबसे बड़ी चीज़ आमदनी और सेविंग्स में बढ़ोतरी, ये सभी चीज़ें होंगी 30 अक्टूबर के बाद। तो पहला जो 56 डेज है उसमें बहुत ध्यान रखिएगा, खास करके स्वास्थ्य का, अपनी स्पीच का, अपने खान पान का, अपने व्यवहार का, अपने संबंधों का। रेमेडीज क्या करना चाहिए आप लोगों को? भगवान विष्णु की पूजा एकदम आवश्यक है। साढ़े साती आप लोगों पर भी चल रहा है, खास करके जिनकी राशि है मीन, हनुमान जी की पूजा बिल्कुल आवश्यक है। और स्पीच का बहुत ध्यान रखना है, खान पान का बहुत ध्यान रखना है। सेकंड हाउस एक मारक हाउस भी है। सेकंड हाउस पर इतने सारे प्लैनेट्स का दुष्प्रभाव, जितना शांत रहने का प्रयास कीजिएगा और जितना अपने हेल्थ पर ध्यान रखिएगा उतना ठीक रहिएगा। ये था फ्रेंड्स वक्री जुपिटर का 12 राशि एवं 12 लग्न वालों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, खास करके ग्रहण और सारे पाप और क्रूर ग्रहों का प्रभाव जब जुपिटर पर होगा उसके मद्देनजर किस तरीके का रिजल्ट्स देंगे जुपिटर, इस पर आपने बारहों राशि के बारे में चर्चा सुना।
मुझे उम्मीद है आप लोगों को यह वीडियो समझ में आया होगा, तार्किक लगा होगा, jyotish के सिद्धांतों के अनुरूप लगा होगा। यदि लगा हो तो इसको लाइक अवश्य कीजिएगा और भी लोगों के बीच में शेयर कीजिएगा। अपना प्यार, अपना आशीर्वाद इसी तरीके से मुझ पर बनाए रखिएगा। आज के लिए बस इतना ही। फिर से मिलते हैं हम लोग अगले किसी वीडियो में किसी और विषय के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव, भारत माता की जय।